Hello guys, welcome back, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर। जैसा कि मैं हमेशा इंडेक्स में स्ट्रैटेजीज बनाता हूँ और आपसे शेयर करता हूँ, तो आज मैंने स्टॉक में, हालांकि ये हमेशा बना हमेशा बनाता रहता हूँ, बट स्टॉक में कुछ स्ट्रैटेजी मैंने बनाई है और पोजीशन कैरी किया है, and I want to share that with you. See, Reliance Industry का रिजल्ट थर्टीएथ को है, ठीक है, कमिंग थर्टीएथ, और uh, थोड़ा सा ब्रेकआउट भी देखने को मिला है रिलायंस में, यहाँ पे ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। तो apart from breakout, seeing the result ना डे is very near, तो मैंने अकॉर्डिंगली एक पोजीशन बनाई है, दो पोजीशन बनाई है। एक पोजीशन बनाई है बुल कॉल स्प्रेड, दूसरी मैंने एक स्ट्रैडल में हेजिंग करके एग्जीक्यूशन किया। That even I am to share with you and just see how much loss and profit can be in this strategy. So start करते हैं यार बिना किसी देरी के। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि मेरा वीडियो आपको मिल सके। ओके, समझते हैं इसको डीप में। चलो यहाँ पे देखो, एज मैं हमेशा मेंशन करता हूँ, एज यहाँ पे देख सकते हो आप, बहुत अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला रिलायंस इंडस्ट्री में। पर मैंने आपको मेंशन क्या किया कि ठीक है, इस ब्रेकआउट के बाद, इस ब्रेकआउट के अलावा मुझे क्या है मार्केट में, क्या रिलायंस इंडस्ट्री में क्या लग रहा है, रिजल्ट नज़दीक है, तो उससे पहले रिलायंस इंडस्ट्री तेज़ रहना चाहिए, उससे पहले हिट करेगा, 2050 तक जाना चाहिए। तो अकॉर्डिंगली मैंने पोजीशन एग्जीक्यूट किया। उसके बाद कहीं भी जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने अपना पोजीशन बुक करना है और बाहर हो जाना है। I have not to carry this position for whole the month. And I am telling you this position मैंने अप्रैल का नहीं लिया, I have executed this position for May, May series. तो चलो यार देखते हैं कि पोजीशन मैंने एग्जीक्यूट क्या किया है, ठीक है। एक तो पोजीशन मैंने ये बनाई है रिलायंस इंडस्ट्री में 19, ये मैंने 11 बजे के आसपास ये पोजीशन लिया था। 1980 की कॉल ऑप्शन 77 में बाई किया है और 202 कॉल 2020 2020 की कॉल ऑप्शन मैंने ये सेल किया है। ये कितने में किया सेल किया, 60 में। तो यार देखो इसमें बहुत ज़्यादा कुछ होने वाला नहीं है। इसमें एक तो सबसे बड़ी बात ये कि इसको मुझे एग्जीक्यूट करने में अठारह हज़ार रुपये का मार्जिन लगा, ओनली एटीन थाउजेंड, ठीक है। अब इसमें क्या है, मेरा मैक्सिमम आउटफ्लो क्या है मेरा, अगर रिलायंस इंडस्ट्री मेरे को फेवर नहीं करता है, रिलायंस इंडस्ट्री मेरे अगेंस्ट जाता है, तो इसमें मेरा आउटफ्लो कितना है, 17 पॉइंट, मुझे 17 पॉइंट का नुकसान हो सकता है, ठीक है। 17 इंटू टू फिफ्टी, मतलब मेरा मैक्सिमम रिस्क जो है फोर टू फाइव जीरो का है। बट ये कब है, जब बाजार ये एंड पे है, ठीक है, जब मई क्या मंथ एंड होने लगेगा, ठीक है, एक्सपायरी नज़दीक हो जाएगी, प्रीमियम टूटने लग जाएगा, तब ये लास्ट में, जब लास्ट में पोजीशन काटूंगा तब मेरे को ये लॉस हो सकता है। लेकिन अब भी अगर मेरे को ये सपोर्ट नहीं किया तो मैं मिनिमम लॉस बुक करके एग्जिट मार लूँगा। लेकिन ये लॉस वाला पार्ट है। लेकिन अगर बाजार यहाँ से चलता है ना, रिलायंस इंडस्ट्री यहाँ से चलता है, तो ये मुझे प्रॉफिट दे के जाएगा।
ठीक है। मैक्सिमम 5500, 6000 के आसपास तक का ये प्रॉफिट मेरे को देके जाएगा। अगर बाजार यहाँ से इमीडिएट मान लो कि रिलायंस इंडस्ट्री थर्टीएथ के बाद चल गया, थर्टीएथ से पहले चल गया, तो ये मुझे प्रॉफिट देके चला जाएगा, ठीक है। तो ये पोजीशन मैंने, इसमें कुछ बहुत कुछ ज़्यादा नहीं है, मुझे बाजार तेज़ लग रहा, सॉरी मुझे रिलायंस इंडस्ट्री तेज़ लग रहा था, ठीक है। मैंने सोचा नेकेड पोजीशन बनाने से अच्छा है कि इसको स्ट्रैटेजी डाल दो, बुल कॉल स्प्रेड मार दो, तो बुल कॉल स्प्रेड मैंने मार दिया। आज ही थोड़ा बहुत ये देके जा रहा होगा, करेक्ट। तो एक स्ट्रैटेजी तो ये मैंने बनाई जो very simple, nothing to do in this, but apart from this what another strategy I have executed, I am just to share you, ठीक है। वो देखने में, आ, वो देखने वाली बात है, वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है और वो पोजीशन को आप थोड़ा कैरी कर सकते हो, करेक्ट है। So you know let's move to, uh, strategy के मैंने बनाया क्या है, ठीक है। ऑप्स्ट्रा में चलते हैं, यहाँ थोड़ा सा मैं आपको, uh, समझा दूँ ताकि आप भी देख लो मार्जिन कितना लग रहा है और कैसे ये पोजीशन हमने क्यों बनाई है। रिलायंस इंडस्ट्री, ठीक है, ये ऑप्शन सीरीज है, ये कब का है, मई का लिया मैंने, ठीक है। क्लोजिंग क्या है यार रिलायंस इंडस्ट्री के देख लेते हैं, मई की, ये लगभग मई की है 1996 के आसपास। तो चलो यार लास्ट में ये पोजीशन मैंने डाली है तो मैं बताता हूँ आपको। मैंने 2000 की कॉल ऑप्शन, ये क्या किया मैंने, स्ट्रेडल बनाया, मैंने सेल मारा, ठीक है, और एट द सेम टाइम ये भी मैंने सेल मार दिया, ये दोनों मैंने सेल मारा। आप देखो अगर ये नेकेड सेल मार के जा रहे हो ना तो आपका मैक्सिमम प्रॉफिट क्या हो सकता है, 37,000 के आसपास का, लेकिन आपका रिस्क भी अनडिफाइंड है। You know selling option is higher risk, मतलब अनलिमिटेड रिस्क। सो अगर मैं ये बेच के जाता हूँ तो मेरा मैक्सिमम प्रॉफिट ही हो सकता है और मैक्सिमम लॉस जो है वो अनलिमिटेड हो सकता है। But the range you can see 1849, आपका जो ब्रेक इवन पॉइंट है 1849 से लेके 2151 तक, this can be your, uh, break even area. In between अगर कहीं भी रहता है तो आपको ये प्रॉफिट दे के जा सकता है। एंड द मार्जिन जो इसमें आपको लगेगा 1,38,000 के आसपास। As you know I never carry any position which is naked, so I always hedge the position. So what I have done is after this straddle, अभी मैंने यहाँ पे प्रीमियम कितना दे दिया, 77 का इसमें प्रीमियम दिया, 73 का इसमें प्रीमियम दिया, ठीक है। तो अभी अपन एक काम करते हैं, हंड्रेड, हंड्रेड एंड हंड्रेड ट्वेंटी ऊपर हम हेजिंग डाल देते हैं, ठीक है, जहाँ पे आपका रिस्क डिसाइड हो जाएगा कि आपका मैक्सिमम रिस्क ही हो सकता है और आपका मैक्सिमम लॉस ही हो सकता है। उससे क्या होगा ना, आप पोजीशन में पैनिक नहीं होगे। अगर मान लो, अ, रिलायंस इंडस्ट्री का रिजल्ट थोड़ा निगेटिव आता है, है ना, तो पैनिक नहीं होगे आप इस सिचुएशन में कि अरे रिजल्ट ख़राब हो गया, and you are not ओकलिंग to and you are not panic नहीं होगे आप कि यार रिलायंस इंडस्ट्री का रिजल्ट क्या आने वाला है, मतलब you will not continue बड़ा वॉचिंग टीवी कि मैं यार रिलायंस इंडस्ट्री की पोजीशन ले गया हूँ, पता नहीं क्या होने वाला है, क्या रिजल्ट आएगा। It's not so, things are very decided. What, uh, what if result comes, uh, you know bad और, uh, रिलायंस नीचे जाता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, दैट मिनिमम लॉस। और वो मिनिमम लॉस भी आप कहाँ से निकाल सकते हो वो भी मैं बता दूंगा आपको, correct. So, uh, let's see here, टू ज़ीरो एट ज़ीरो की कॉल ऑप्शन हम सेल कर लेते हैं, देखते हैं प्रीमियम क्या है, एटी पॉइंट के आसपास, बयालीस रुपये के आसपास चल रही है, इसको सेल मारो। अस्सी पॉइंट के ऊपर का मैंने बाय मारा है, ठीक है, हेजिंग के लिए। और अब नीचे भी ये अस्सी पॉइंट हेजिंग मार दो, वन नाइन टू ज़ीरो, ठीक है, ये पुट ऑप्शन आप बाई कर लो। प्रीमियम लगभग दोनों का आपने सेम दिया है। अब देख लो ये पोजीशन यहाँ पे देखो यार, परफेक्ट परफेक्ट। सबसे पहला and best part is what if you are carrying Reliance Industry naked, you will have to pay margin around one lakh and fifty thousand more and more. यहाँ पे आपको मार्जिन कितना देना, सिक्सटी थाउजेंड ओनली, ठीक है। एक चीज़, डेढ़ लाख में आप एक फ्यूचर या नेकेड पोजीशन कैरी करके जाते हैं, यहाँ पे डेढ़ लाख में आप दो कैरी कर लोगे, करेक्ट। पहला चीज़ ये हो गया। दूसरी चीज़ हम क्या देखते हैं, ब्रेक इवन। ब्रेक इवन में क्या है, नाइनटीन थर्टी थ्री से लेकर टू जीरो सिक्स सेवन तक। मैंने क्या कहा कि रिलायंस इंडस्ट्री का जो हमारा व्यू है, जो हमारा व्यू है two zero five zero, two zero four zero इस लेवल के एरिया तक को टच कर सकता है, तो, तो ठीक है, ये पोजीशन हम ले सकते हैं, ठीक है, हमारे रडार में घूम रहा है। अभी आप रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो देखो तो वन इस टू फाइव का है, one is to five in the sense आपका जो मैक्सिमम रिस्क है रिलायंस इंडस्ट्री में three thousand one hundred eighty eight, बत्तीस सौ पकड़ चल लो, बत्तीस सौ के आसपास का रिस्क है रिलायंस इंडस्ट्री में। और मैक्सिमम प्रॉफिट क्या हो सकता है, सोलह हज़ार के आसपास। Is it bad strategy? आपका प्रॉफिट रिस्क रेशियो बहुत अच्छा है, risk and reward ratio. Probability यहाँ पे देखो आप ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास है, which we do not care, ठीक है। कभी कभी ये नाइन्टी परसेंट दिखाता है, सो प्रोबेबिलिटी पे हम नहीं जाते। हमारा तो शॉर्ट टर्म टारगेट है कि आफ्टर रिजल्ट जो भी होगा हम पोजीशन बुक करके बाहर हो जाएंगे। And this strategy you may carry. आप रिलायंस इंडस्ट्री को अगर देखो ना तो उसका मंथली मूवमेंट क्या है, सौ पॉइंट के अंदर घूम रहा है, ठीक है। अठारह सौ अस्सी से चला जाता है, फिर वहाँ से नाइनटीन फोर्टी, फिर यहाँ दो हज़ार चालीस, मतलब इसी एरिया में घूम रहा है काफ़ी टाइम से। आप देखना अगर रिलायंस इंडस्ट्री टू ज़ीरो फाइव टू के ऊपर क्लोजिंग बेसिस पे ट्रेड करता है ना, थोड़ा रुकता है वहाँ पे, तो इसमें एक अच्छा मोमेंट आ सकता है। But for the time being ऐसा नहीं लग रहा है कि रिलायंस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा कोई ब्रेकआउट होने वाला है। अगर आगे होगा तो I update you, I update you, और उसमें भी आप पोजीशन बना सकते हो, ठीक है। इसके साथ साथ हमने एक फ्यूचर वाली पोजीशन भी कैरी की हेजिंग करके, वो भी मैं बताता हूँ वो क्या कैरी किया है, ठीक है। तो ये स्ट्रैटेजी आप बना के पूरे मंथ कैरी कर सकते हो और आपका इसमें रिस्क प्री डिसाइडेड है, आपका प्रॉफिट भी प्री डिसाइडेड है, ठीक है। सी एक चीज़ मुझे बताओ कि आ, मैं एक चीज़ आपको आ, हमेशा कहता हूँ क्या, every day you are putting so many positions, you are executing so many positions, you are making profit and loss, profit and loss. At last what is so के net prof, net profit loss कुछ भी नहीं रहा, नेट टू नेट में आप एग्जिट हो गए, दैट्स गुड। बट मैं कहता हूँ कि इतना ज़्यादा चर्निंग से बेहतर यह है कि कोई एक ऐसी पोजीशन बनाओ जहाँ पे आपका प्री डिसाइडेड लॉस हो, प्रॉफिट प्री डिसाइडेड हो या ना हो, अगर वो हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर मंथली हम ऐसी कोई पोजीशन बना रहे हो और अपने रडार में आ रहा है, अपनी, अपना व्यू सटीक है, ठीक है, अपना एनालिसिस सटीक है, तो बहुत सारे ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। बहुत कम ट्रेड में आप एक अच्छा पैसा बना सकते हो, तीन चार पाँच परसेंट का रिटर्न आराम से निकाल सकते हो ऑन योर इन्वेस्टमेंट। और चार पाँच परसेंट का आप रिटर्न निकाल रहे हो विच इज़ वेरी हाई, है ना। इससे ज़्यादा अगर एक्सपेक्ट करोगे then you are, if you are much expert then you can expect, but इससे ज़्यादा अगर एक्सपेक्ट करोगे, थोड़ा सा अगर लालच आता है तो फिर वहीं पे लॉस लगना शुरू हो जाता है। But it's all about, it's all up to you. अगर you, if you are very smart, बहुत सारे लोग, uh, बहुत ज़्यादा पैसा स्टॉक मार्केट में बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा गंवा भी रहे हैं। तो it's all about you, it's all up to you कि आप क्या आपका रिस्क एंड, uh, कितना रिस्क ले सकते हो, आप कितना रिस्क टेकर हो, ठीक है। तो ये एक स्ट्रैटेजी है जो वेरी सिंपल, आपने स्ट्रेडल को दोनों तरफ से कैप लगा दिया, ठीक है। अब आप बहुत ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हो, आप वो रिस्क टेकर है तो, तो दोनों पोजीशन बेच के आराम से थोड़ा सा वेट कर सकता है, है ना। मंथली मूवमेंट आपको रेंज बाउंड रह गया तो आपको पैसा दे जाएगा। बट बाजार में क्या है, अभी वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है। Apart, apart from Nifty, bank Nifty, even stocks में बहुत ज़्यादा मूवमेंट है, तो you can थोड़ा सा आपको you know hedge करके काम करना चाहिए, uh, ताकि आप you know market में लोगों को आपने हमेशा सुना होगा कि स्टॉक मार्केट में पैसे लग गए, पूरा पैसा ख़त्म हो गया, कैपिटल इरोड हो गए। तो उन चीज़ों से बचने के लिए आपको हेजिंग सीखना बहुत ज़रूरी है। आपको हेजिंग करके ही काम करना चाहिए, वेयर आपको पैसा थोड़ा ही मिल रहा है but you are making money, okay. और पैसा जा रहा है तो थोड़ा कम पैसा जा रहा है, इतना कम पैसा जा रहा है कि ठीक है, you can sustain in the market and you can take new position, correct. So this kind of hedging के इस आप ऐसी हेजिंग कैसे कर सकते हो, है ना, कि आपने अगर मान लो टू थाउजेंड की कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन बेची तो हमें कौन सी कॉल ऑप्शन को बाई करके हेज करनी चाहिए, और भी multiple strategy apart from stock option, there is an index option with future. तो ऐसी स्ट्रैटेजी, बहुत सारी स्ट्रैटेजी हम बता रहे हैं अपने कोर्स में, and even you can opt that, है ना। And even if you wish you can take our premium membership where we do help our premium member to execute this kind of mini position, correct. So ये तो दो पोजीशन हमने ये कैरी किया। इसके साथ साथ as I am very much bullish in Reliance Industry, very much bullish in the sense कि मुझे लगता है कि सत्तर पॉइंट का अस्सी पॉइंट का मोमेंट आना चाहिए, तो ठीक है, अगर सत्तर अस्सी पॉइंट का मोमेंट आता है मुझे तीस चालीस पॉइंट मिल जाता है तो I am very happy. So apart from this मैंने क्या किया है, रिलायंस इंडस्ट्री का फ्यूचर बाई किया और उसको पुट से हेज करके कैरी किया है, ठीक है। The position is been executed by eleven o'clock और ये मैंने जो सारी पोजीशन बनाई है वो बनाई है मई सीरीज़ में, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री में भी आप ऐसी पोजीशन बना सकते हो, आप पोजीशन कैरी कर सकते हो जहाँ पे आप अपना लॉस पहले से डिसाइड कर सकते हो। देखो आप जो फ्यूचर एंड ऑप्शन में पोजीशन बना रहे हो, ठीक है, बुल कॉल स्प्रेड बना रहे हो या इस तरह की स्ट्रैटेजी बना रहे हो, इसमें लॉस आप अपना हिसाब से अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो। इसमें आप चाहो तो इसको बढ़ा भी सकते हो कि नहीं ठीक है थोड़ा सा रिस्क मेरे को ज़्यादा लेना, थोड़ा सा प्रॉफिट भी ज़्यादा है तो चलेगा, ठीक है। तो ये कॉल ऑप्शन पुट ऑप्शन का थोड़ा सा और आप ओपन कर सकते हो, थोड़ा सा डिस्टेंस बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो it depends on you, but मैंने जो एग्जीक्यूट किया वो ये किया है, ठीक है। मैंने बहुत ज़्यादा ओपन नहीं किया, ठीक है, मुझे इतना ही लॉस चलेगा और इतना ही प्रॉफिट चलेगा। So this is what I have executed today. Even you can try, uh, you can see, है ना, according to your view, है ना, आप देख लो and you can execute. So, uh, this was the execution, uh, for today. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जीक्यूशन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना यार। Thank you, thank you so much.